नमस्कार, स्वागत है आपका वी Time News पर और आपके साथ मैं हूं पहली चौहान। बढ़ते हैं खबरों की ओर। सिविल सर्जन द्वारा सदर अस्पताल सहित गिरिडीह जिले के अन्य अस्पतालों में पद स्थापित कुछ डॉक्टरों को अपने कार्य अवधि में प्राइवेट प्रैक्टिस करने का खुला छूट दिए जाने से आक्रोशित किसान मंच के सदस्यों ने दस सूत्रीय मांगों को लेकर सिविल सर्जन कार्यालय के समक्ष जोरदार अनुरोध प्रदर्शन किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए किसान मंच के गिरिडीह जिलाध्यक्ष अवधेश कुमार सिंह अधिवक्ता ने कहा कि पैसा कमाने की होड़ में सिविल सर्जन इतना व्यस्त हो गए कि विगत 21 दिसंबर को सैकड़ों गरीब किसानों द्वारा किए गए दर्द भरी फरियाद को इन्होंने अनसुना कर दिया। आर्थिक रूप से कमजोर हमारे जैसे लोग सदर अस्पताल आकर अपना इलाज कराने हेतु दस रुपए का भुगतान कर अपना पर्ची तो कटा लेते हैं, पर अस्पताल में इलाज नहीं करा पाते हैं। इलाज कराने के लिए अस्पताल में पदस्थापित डॉक्टर के प्राइवेट क्लिनिक में जाना पड़ता है, जहां दस रुपए की जगह ग्यारह सौ रुपए का भुगतान करना पड़ता है। बार बार गरीब मरीज के पास पैसा कहां से आएगा? सिविल सर्जन अगर यह सोचते हैं कि एक दो बार फरियाद करने के बाद किसान चुप हो जाएगा तो यह सिविल सर्जन साहब की गलतफहमी है। जब तक किसान मंच का दस सूत्रीय मांगों पर अमल नहीं होगा, तब तक किसान मंच का अनुरोध प्रदर्शन जारी रहेगा। वहीं किसान मंच के संरक्षक अजित कुमार सिन्हा ने कहा कि सदर अस्पताल व सरकारी अस्पताल में बड़ा आशा लेकर गरीब मरीज अपना इलाज कराने आते हैं और गरीब मरीज के उस आशा पर सिविल सर्जन पानी फेर दे रहे हैं, जिसे किसान मंच कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। किसान मंच के जिला उपाध्यक्ष ज्योति सोरेन ने कहा कि झारखंड राज्य की स्थापना के 21 वर्ष बाद भी गरीब किसानों, मजदूरों का इलाज सरकारी अस्पतालों में नहीं हो पा रहा है। सिविल सर्जन अगर गरीब किसान मजदूर की पीड़ा को नहीं सुनेंगे तो किसान मंच सिविल सर्जन कार्यालय के समक्ष इतना बार अनुरोध प्रदर्शन करेगा कि रांची में बैठे झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के कानों में मरीजों के दर्द और पीड़ा का करा गूंजने लगेगा। कार्यकारी अध्यक्ष जागेश्वर ठाकुर ने कहा कि हमारा संघर्ष तब तक जारी रहेगा जब तक डॉक्टर और स्वास्थ्य माफिया मरीजों के अधिकारों का हनन करना बंद नहीं कर देती। अनुरोध प्रदर्शन के बाद दस सूत्रीय मांगों का एक ज्ञापन सिविल सर्जन के नाम सिविल सर्जन की अनुपस्थिति में सदर अस्पताल के डीएस को सौंपा गया। अनुरोध प्रदर्शन कार्यक्रम में जिला कार्यकारी अध्यक्ष जोगेश्वर ठाकुर, जिला उपाध्यक्ष ज्योति सोरेन, संरक्षक अजित कुमार सिन्हा सहित सैकड़ों की संख्या में किसान उपस्थित रहे।
किसान मजदूरों का शोषण करना बंद करो। बंद करो। प्राइवेट प्रैक्टिस करने वाले डॉक्टरों को संरक्षण देना बंद करो। बंद करो। किसान मंच जिंदाबाद। जिंदाबाद। जिंदाबाद।